YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज देश के किसानों के साथ सीधा संवाद करेंगे। सुबह साढ़े नौ बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ऐप के जरिए देश भर के किसानों से जुड़ेंगे और उनकी मन की बात जानेंगे। प्रधानमंत्री और केंद्र सरकार ने लक्ष्य तय किया है कि 2022 तक किसानों की आय को बढ़ाकर दोगुना करना है। दूसरी तरफ विपक्ष सरकार पर लगातार किसानों के मुद्दों को अनदेखा करने का आरोप लगाता रहा है। इस लिहाज से आज का ये संवाद बेहद अहम और रोचक रहने वाला है। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार किसानों के कल्याण के लिए लगातार काम कर रही है। कृषि के क्षेत्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सबसे ज्यादा फोकस रहा है, जिसके चलते न सिर्फ नई योजनाएं बनी बल्कि जमीनी स्तर पर उनको लागू किया गया। आंकड़े बताते हैं कि पिछले 48 महीनों में केंद्र के तमाम नीतियों की वजह से किसान की दशा और दिशा बदली है। किसानों से सरकार की योजनाओं की प्रगति की जानकारी लेने और उनकी सरकार के कदमों की जानकारी लेने के लिए पीएम मोदी बुधवार को खुद किसानों से सीधा संवाद करेंगे। और बाबा अमरनाथ यात्रा की तैयारियों के बीच बुधवार को जम्मू संभाग के एक दिवसीय दौरे पर आ रही रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन राज्य के सुरक्षा हालात का जायजा लेने वाली है। रक्षा मंत्री बुधवार सुबह पुंछ में शहीद सैनिक औरंगजेब के घर जाकर परिवारजनों को सांत्वना देगी। आतंकवादियों ने गत दिनों ईद मनाने जा रही चौवालीस राष्ट्रीय राइफल के जवान औरंगजेब को शहीद कर दिया था। रक्षा मंत्री से पहले सोमवार को थल सेना अध्यक्ष जनरल विपिन रावत भी पुंछ के सलानी में शहीद सैनिक के घर गए थे। औरंगजेब एक बहादुरी सैनिक था जो कश्मीर में आतंकवाद के खिलाफ सेना की मुहिम में बेहतर प्रदर्शन कर रहा था। इसी के कारण वो आतंकवादियों के निशाने पर था। रक्षा मंत्री बुधवार सुबह जम्मू के तकनीकी हवाई अड्डे पर पहुंचेगी। वहां से वो हेलीकॉप्टर से पुंछ के लिए रवाना हो जाएगी। वो पुंछ में शहीद के निवास पर परिवारजनों का दुख साझा करने के साथ उनकी हिम्मत बढ़ाएंगी। शहीद के परिवारजन जोर शोर से ये मुद्दा उठा रहे हैं कि औरंगजेब की शहादत का बदला लिया जाए। ऐसे हालात में शहीद के घर आ रही रक्षा मंत्री बुधवार को सलानी में मीडिया से भी बातचीत कर सकती है।